साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। दोस्तों Agniveer रैली भर्ती और Agniveer में आप लोगों को पता है कि चार साल के लिए जो कैंडिडेट को लिया जाता है, लगातार अपडेट आ रही है कि इस भर्ती में बदलाव आपको देखने के लिए मिल सकता है। जहां पहले 25 परसेंट है ना ये बताया जाता था कि परमानेंट कर दिए जाएंगे 25 परसेंट, अब उस संख्या को लगभग बढ़ाने के कगार पर है सरकार। 50 परसेंट के आसपास इसे करने की है ना सोच रही है सरकार। और एक न्यूज़पेपर ने उसे 75 परसेंट परमानेंट भी दिखाया था। देखिए ये आगे की बात है, इस पर भी मैं अपडेट आपको दूंगा। लेकिन आज की जो अपडेट है, हर Agniveer को पेंशन वाली नौकरी मिलेगी। यानी अगर Agniveer चार साल की सर्विस पूरी करके अब अपने घर वापस लौटेगा तो उसे पेंशन की सुविधा है ना, पेंशन की सुविधा प्रदान की जाएगी। अब ये पेंशन कितनी हो सकती है, मान के चलना लगभग लगभग पंद्रह बीस हज़ार के आसपास तो ज़रूर होगी, जिससे कि उसका जो गुजारा है वो आसानी के साथ हो सकता है। तो ये आज की अपडेट थी, हर Agniveer को पेंशन वाली जो नौकरी है वो दी जाएगी। और ये किसी और ने नहीं, अमित शाह जी गृह मंत्री, इन्होंने ही ऐलान किया है। इन्होंने रेवाड़ी, अंबाला, कुरुक्षेत्र इन क्षेत्र में तीन रैलियों को संबोधित किया था। रेवाड़ी में जन आशीर्वाद रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने वादा किया कि भाजपा सरकार हर Agniveer को पेंशन वाली नौकरी देगी। अंबाला के बराड़ा में उन्होंने कांग्रेस पर दलितों का अपमान करने का आरोप लगाया। कुरुक्षेत्र के लाडवा में तीसरी रैली में शाह ने कहा कि जब तक भाजपा की मोदी सरकार है तथा आरक्षण खत्म नहीं होने दिया जाएगा। शाह ने रेवाड़ी में किसानों के हितों को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर भी निशाना साधा। तो देखिए आरक्षण को ख़त्म ना करने की जो बात है वो भी कही गई है, आरक्षण यथावत रखा जाएगा। दूसरा, पेंशन आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी। ये बहुत बड़ी अपडेट है आपके लिए। पेंशन तो आई आपके खाते में, पेंशन भी नहीं थी अभी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्त।